हेलो दोस्तों, मैं vimal kumar आपका स्वागत करता हूं अपने इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो मैं चाहता हूं कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम यहां पर अपने यूट्यूब चैनल पर टेक्नोलॉजी से जुड़ी वीडियो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको हमारी यूट्यूब चैनल पर अपलोड होने वाली हर नई वीडियो की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो
हमने Ashwin Bihar app के बारे में काफ़ी सारी वीडियो बनाई है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि उन सारी वीडियो को देखने के बाद भी आपको अभी तक Ashwin Bihar app के बारे में सही जानकारी यानी कि सटीक जानकारी नहीं मिल पाई है और आप लोग अभी तक समझ नहीं पाए हो कि आखिर ये Ashwin Bihar app किस तरह से काम करता है, क्या करना है, कैसे यहाँ पर काम होगा। ये सारी इन्फॉर्मेशन से आप जो है अभी भी समझ नहीं पाए होंगे। हमें लग रहा है कि आप लोगों के अंदर काफ़ी सारे डाउट्स हैं जो अभी तक क्लियर नहीं हुआ है। बिल्कुल दोस्तों, जबकि डाउट तो हमारे साथ भी है, क्योंकि क्या हुआ कि जब एप्लीकेशन लॉन्च हुआ नया नया, तो उस समय जो है उसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है Ashwin dot B I H dot N I C dot in, वहाँ पर जो यूज़र मैनुअल का ऑप्शन था वो काम नहीं कर रहा था। तो उस वक्त मैंने Ashwin Bihar app के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं ले पाया, लेकिन कुछ दिनों से हम देखें कि वो जो यूज़र मैनुअल का ऑप्शन है वो काम किया और हमने यूज़र मैनुअल के ऑप्शन पर क्लिक करके करीबन दो, सॉरी, एक सौ दो पन्नों का पीडीएफ फाइल हमने डाउनलोड किया है। और उन एक सौ दो पन्नों को जब मैंने देखा तो मुझे समझ में आया कि Ashwin Bihar app क्या है, यहाँ पर आपको क्या करना है, कैसे आप लोगों को आशा दावा प्रपत्र भरना है, किस तरह से आशाओं को जो है इसके लिए जो है पेमेंट मिलने वाला है, क्या प्रोसेस है, पूरी जानकारी आपको मिलेगी इस वीडियो में। बिल्कुल आप इस वीडियो में अंतिम तक बने रहिएगा। तो दोस्तों, पहले क्या होता था कि आशा जो भी एक महीने के अंदर काम करती थी उसका सारा डिटेल्स एक जो है प्रपत्र में भरती थी। उस प्रपत्र को हम लोग बोलते थे आशा दावा प्रपत्र। भरने के बाद उसे फैसिलिटेटर के पास भेजती थी और वो वहाँ पर सिग्नेचर करके सारा कुछ जांच करने के बाद वो उसको आगे भेजती थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अब कुछ चेंज हो चुका है। यहाँ पर जो है एक ऑनलाइन ऐप बन चुका है जिसका नाम है Ashwin Bihar app, ठीक है, जिसको लेकर अभी आप लोग डाउट जो है क्लियर करने के लिए इस वीडियो को देख रहे हो, ठीक है।
तो आप जो अब क्या होगा कि ये जो एप्लीकेशन बना है, इस एप्लीकेशन के ज़रिए आपको एक फॉर्म डाउनलोड करना होगा, ठीक है, जो कि आशा दावा पत्र के तरह ही है। वहाँ पर आपको क्या करना है, आप अपने महीने के अंदर जितने भी जो है काम करते हैं वो सारा काम आपको उस फॉर्म में भरना होगा। हालांकि पहले से फॉर्म कुछ डिफरेंट है, कुछ अलग दूसरे तरह का है, ठीक है, फॉर्म थोड़ा सा बदला हुआ है। जैसे कि आप मेरे वीडियो की स्क्रीन में आप उस फॉर्म को देख रहे हो, ठीक है, तो कुछ इस तरह का ही फॉर्म आपको डाउनलोड करना होगा। और डाउनलोड करने के बाद आप एक महीने के अंदर जितने भी काम किए हैं वो सारा काम आपको उस फॉर्म में भरना होगा। जितने भी कॉलम है बिल्कुल आपको जो है भरना होगा, सारा कॉलम आपको बिल्कुल बारीकी से भरना होगा। और भरने के बाद आप जो भी काम उस फॉर्म में भर रहे हो वो सारा काम आपको Ashwin Bihar app में भी भरना होगा, ठीक है। समझ गए होंगे कि यहाँ पर आपको सबसे पहले कलम से एक फॉर्म भरना है और भरने के बाद आपको एप्लीकेशन में भी वो सारा काम भरना है। अब यहाँ पर जो आप कलम से लिखे, आप जो फॉर्म भरे, वो फॉर्म आपको फिर से क्या करना होगा, आशा फैसिलिटेटर के पास ले जाना होगा। और वो फॉर्म वहाँ पर जो है आशा फैसिलिटेटर उसको चेक करेगी। चेक करने के बाद उसमें सिग्नेचर करेगी। सिग्नेचर करने के बाद उसे जो है आगे के प्रोसेस में आगे उसे बढ़ाएगी, ठीक है, आगे उसे भेजेगी। और इसी तरह से जाते जाते वो कहाँ जाएगी, डायरेक्ट जो है जिला के पास जाएगी। और जिला के पास जाने के बाद ही जो है वहाँ से आशा के बैंक अकाउंट में पेमेंट आ जाएगा। तो ये प्रोसेस था Ashwin Bihar app का। यही जानकारी हम आपको पहले ही दे देते, लेकिन कन्फ्यूजन था, यूज़र मैनुअल काम नहीं कर रहा था। कुछ ही दिन से यूज़र मैनुअल काम कर रहा है, तो उसी दिन से मैंने जो है यूज़र मैनुअल को डाउनलोड किया। टोटल 102 पन्नों का यूज़र मैनुअल था। अगर आप लोग भी जो Ashwin Bihar app के यूज़र मैनुअल को पढ़ना चाहते हो, उसे आप अच्छी तरीके से समझना चाहते हो, तो बिल्कुल आप हमें इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। इसके लिए हम आपके लिए एक अलग से वीडियो लेकर आएंगे और हम आपको बताएंगे कि आप यूज़र मैनुअल कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। क्योंकि अगर आप एक बार यूज़र मैनुअल को देख लेते हो तो आपको Ashwin Bihar app के बारे में सारी जानकारी मिल जाती है, उसका सारा प्रोसेस आपको समझ में आ जाता है। बिल्कुल अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें। दोस्तों ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन वाला था और हो सके तो इस वीडियो को Asha group, Asha facilitator group या फिर एएनएम ग्रुप या फिर पीएचसी ग्रुप में आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हो।